दोस्तों, मेरा नाम Shahnawaz है और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Voltas Beko के न्यूली लॉन्च हुए साइड बाय साइड रेफ्रिजरेटर के बारे में, जो कि आता है 563 लीटर का। इस रेफ्रिजरेटर का मॉडल नंबर है RSB585XPE। इस रेफ्रिजरेटर के अंदर आपको pro smart inverter compressor, external electronic temperature control, दो साल की टोटल वारंटी और 12 साल की वारंटी आती है इसके कंप्रेसर की, एक्टिव फ्रेश ब्लू लाइट और हाइजीन फ्रेश फिल्टर जैसे यूनिक फीचर्स आते हैं। इस रेफ्रिजरेटर का एमआरपी है 89,990 और ये मार्केट में बेचा जाता है तकरीबन 68,000 के आसपास के प्राइसिंग में। प्राइसिंग और Offers हमेशा चेंज होते रहते हैं, तो मैंने आपको लिंक दिया हुआ है नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर, अगर आप चाहो तो वहाँ से इसे परचेस भी कर सकते हो। आज की वीडियो में हम इसके बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं, तो आज की वीडियो को भी एंडिंग तक की पूरा देखना। अगर आपको वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगती है तो ही आप इसे लाइक करें, शेयर करें, जो भी आपका क्वेश्चन होगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप करें और चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE करें। चलिए दोस्तों, फटाफट से आज की वीडियो को भी शुरू करते हैं। अगर हम इस रेफ्रिजरेटर के डोर की बात करें तो सबसे ऊपर की तरफ लिखा हुआ है अ टाटा प्रोडक्ट। हम सबको पता है कि टाटा का मतलब होता है ट्रस्ट, भरोसा और यकीन। इस रेफ्रिजरेटर के अंदर आपको दो साल की टोटल वारंटी आती है और बारह साल की वारंटी आती है इसके कंप्रेसर की। अदर्स ब्रांड के साइड बाय साइड रेफ्रिजरेटर में सिर्फ एक ही साल की वारंटी आती है, लेकिन Voltas Beko ने अपने सारे मॉडल्स में दो साल की टोटल वारंटी दी है। इस रेफ्रिजरेटर में इस प्रकार के दो बड़े-बड़े एक्सटर्नल बार हैंडल्स भी आते हैं जो इसे प्रीमियम लुक्स देते हैं, और डोर पे ही दिया हुआ है इसका एक्सटर्नल डिजिटल डिस्प्ले, जहां से आप पूरे फ्रिज को कंट्रोल कर सकते हो। लेफ्ट हैंड साइड पे जहां पर फ्रीजर लिखा हुआ है वहां पर प्रेस करके आप फ्रीजर सेक्शन के टेम्परेचर को सेट कर सकते हो। इस रेफ्रिजरेटर में फ्रीजर सेक्शन का टेम्परेचर मिलता है माइनस चौदह डिग्री से लेकर माइनस बाईस डिग्री तक का, तो आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से टेम्परेचर को सेट कर सकते हो। जो भी आपने टेम्परेचर सेट किया है वो आपको डिस्प्ले पे बता देता है। राइट हैंड साइड पे जहाँ पर फ्रिज लिखा हुआ है, अब वहाँ पे प्रेस करके फ्रिज सेक्शन के टेम्परेचर को सेट कर सकते हो। इस रेफ्रिजरेटर के अंदर फ्रिज सेक्शन का आपको टेम्परेचर मिलता है दो डिग्री से लेकर आठ डिग्री तक का, तो आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से फ्रिज सेक्शन के टेम्परेचर को भी सेट कर सकते हो। इस रेफ्रिजरेटर के अंदर आपको अलग-अलग प्रकार के मोड्स भी दिए हुए हैं, जिन्हें आप मोड की बटन से सेट कर सकते हो। सबसे पहले आता है स्मार्ट मोड। इस मोड के अंदर आपका रेफ्रिजरेटर ऑटोमेटिकली अपने टेम्परेचर को सेट कर लेता है इंटरनल टेम्परेचर और एम्बिएंट टेम्परेचर के हिसाब से। दूसरा आता है इको मोड, जिसके अंदर लोवेस्ट एनर्जी कंजम्पशन होता है। तीसरा है सुपर कूलिंग मोड, जिसके अंदर आपका फ्रिज कंपार्टमेंट तकरीबन दो घंटे तक का मैक्सिमम स्पीड पे काम करता है। चौथा आता है सुपर फ्रीजिंग मोड, जिसके अंदर आपका फ्रीजर कंपार्टमेंट तकरीबन छः घंटे तक का मैक्सिमम स्पीड पे काम करता है। और इन सब के बाद में आता है डिस्प्ले को लॉक और अनलॉक करने का ऑप्शन।
अगर हम इस REFRIGERATOR के अंदर के पोर्शन की बात करें तो लेफ्ट हैंड साइड का पूरा का पूरा पोर्शन होता है फ्रीज़र कंपार्टमेंट और राइट हैंड साइड का पूरा का पूरा पोर्शन होता है फ्रिज कंपार्टमेंट। फ्रीज़र और फ्रिज दोनों सेक्शन में ऊपर की तरफ LED लाइट लगी हुई है। दोनों सेक्शन में यही से रोशनी मिलती है। फ्रीज़र सेक्शन में छः अलग अलग कंपार्टमेंट बनाकर दिए हुए हैं। इनके अंदर आप अपने किचन का तकरीबन 70% के आसपास का सामान स्टोर करके रख सकते हो। आप फ्रीज़र सेक्शन के अंदर चिकन, मटन, मच्छी यानी कि नॉनवेज आइटम को स्टोर करके रख सकते हो। इसके अलावा जो ड्राई फ्रूट्स आते हैं जैसे कि काजू, बादाम, पिस्ता, अखरोट, खजूर, आप उन सारी चीज़ों को भी रख सकते हो। इसके अलावा आपके घर में जितनी भी प्रकार की दालें होती है जैसे कि तुअर की दाल, मसूर की दाल, मूंग की दाल, माश की दाल, आप सारी दालों को एयर टाइट कंटेनर में या एयर टाइट पैकेट में डालकर सालों साल फ्रीज़र में रख सकते हो। इसके अलावा रवा, मैदा, सूजी, वटाना, मटर, आइसक्रीम, मेडिसिन, मसाले और भी बहुत सारी चीज़ों को आप फ्रीज़र में स्टोर करके रख सकते हो। फ्रिज सेक्शन में भी आपको छः अलग अलग कंपार्टमेंट मिलते हैं जिनमें आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से चीज़ों को रख सकते हो। और फ्रिज सेक्शन का जो वेजिटेबल बॉक्स होता है उस बॉक्स में पीछे की तरफ इस प्रकार का एक्टिव फ्रेश ब्लू लाइट भी आता है। ये ब्लू लाइट कंटिन्यूसली फोटोसिंथेसिस का काम करता है और इस ब्लू लाइट की वजह से फ्रूट्स और वेजिटेबल्स का विटामिन सी का लेवल, नेचुरल फ्लेवर ज़्यादा समय तक का मेंटेन रह पाता है। रेफ सेक्शन के अंदर आपको हाइजीन फ्रेश फिल्टर भी दिया हुआ है जो बैक्टीरिया, वायरस, बैड स्मेल को रिमूव करने में मदद करता है। इन सब चीज़ों के अलावा फ्रीज़र के डोर में चार डोर रैक और फ्रिज के डोर में भी आपको चार अलग अलग डोर रैक दिए हुए हैं जिनमें आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से चीज़ों को रख सकते हो। तो दोस्तों मैंने आपको लिंक दिया हुआ है नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर, अगर आप चाहो तो वहाँ से इसका अपडेटेड प्राइसिंग भी पता कर सकते हो और वहीं से आप इसे परचेस भी कर सकते हो। तो अगर आपको ये वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें, शेयर करें, जो भी आपका क्वेश्चन होगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप करें और चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE करें। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ रहे।